लाइप बच्चों, हिंदी कांशा दू में आप सदी का स्वाठाद है बच्चों, हम उखने इसने फि stellen वीडियो में बढ़ रहें थे पार्ट 14, 14 बच्चों, पार्ट 14 है वसंत रिती वसंतर्ःत में हमने एक कईता पड़िधि कवितां लेह हुदे पसंद रित्र के बाई में परा था और लिंटे उसे संब्द हे पार स्ब्द हे शक्त रात पड़े थे तुर अभियास करें रहते हैं अभियास के हुदे मौखे और लिखित प्रस्न कर लिये थे भाषा से रहें तो चलिए, जो हुँने पिछले पाट में पढ़ा होशेल एक पाट पढ़ाते हैं, तो इसके बाद हम आगे का अभ्यास करें हैं, तो बच्चों हम पढ़ा लेते, भाशा से, भाशा से, भाशा से में हमें पढ़ाता, पढ़ो और समझू, पढ़ो और समझो, बच्चों पढ़ो और समझो में हम पढ़ेंगे पर्याय बाच्च, फूल, फूल का कि दो पढ़, नाम पढ़ें, जैसे खुसुल, खुसुल या सुमण, सुमण, बच्चों, जैसा तुम ने पढ़ा है, समान अर्थी शब्द को भी हम पढ़ाय बाच्ची शब्द कहते हैं, यहां पर एक शब्द के, अगर एक से अर्धी अर्थ हीं करते हैं, तो हम उसे कहते हैं पढ़ाय बाच्ची शब्द, जैसे कि हमने पढ़ाया हमें, तो पूल का है खुसुम और सुम। उसके बाद हमारे पास दूसरा शब्द है। दूसरा शब्द में हमारे पास भव। भौरे के दो और शब्द है जिनका मकद या अर्थ एक जैसा कोता है भौरे भौरे या ध्रमर भंखर भंखर या भ्रमर तो जोचे यहां हम मारे पास भौरे का कर दो और शब्द दिनका भे शोटा है और एक से जैदा अर्थ होने वाले शब्द को हम कहते हैं पर्यावाक्ची शब्द तो भवरे और खवर ना बत्वाधी होता है भड़े ती में हमारे पास है हवा हवा, हवा, पावन, हवा का हो गया पावन, वायू वायू, यहाँ पे भी हमारे पास दो शब्दे हैं जिसकी एक ही जैसे बत्वाधी तो यहाँ पे खवा, बायू और पावन या पावन या खावन हमें भी कहते हैं पर्यावची शब्द वह थोगे हमारे पास तन, तन मतलब शरी और काया तन मतलब शरी और काया अगर एक से अधिक मेनिग और को तो शिए हो कहते हैं पर्यावाची शब्द तो यहाँ पर हम परेपास चार पर्यावाची शब्द इहला है फूल, फूल को हम पुस्ण और सबंढ दि कहते हैं भौड़ भौड़े को हम भौवरे और भ्रावान dhe कहते हीं हवा, हवा पुहम पावर और वाई हो दिया है ताहिए शरीर कार्ण यह हो के हमारे पर्यावाची शक्र अगला प्रश्ण है हमारा जो कि लोगी उसरे बार हुए एक कविता बढ़ी थी जो हमारे पार्टे पुस्तक से नहीं थी अब करने की माड़ी रित माड़ी में कर्ण भी आहिंकर वह चार पर कर लेखक्र कर्ण भीड़ करेंगे। चोबी छोपी पर लेखेंगे और वबशक्र में लगाए थी इसके अलावा मैंने भी आपको एक कर्ण भीड़ कीनि ती जिसमें देखिया ने उस कविता में प्रंगॉक्ः चार रितों के बारे बढ़ला जिसमें पढ़ला कि रितो जाता है और दूसरी रितों आती है और ये आने जाने का स्मेला लगा रहता है और हमारे पहनना & खाना भी नितू के हिसाब से बदरता रहता है मंनक्त हमने उसका पता की जो हुआ खाते ही या जो हुआ पहनते हैं या हमारा रहन से इह की हम नरा पुरे सब्सेय को हूँ नहीं हेक्तन तो घर 0071010 our उसके अलावा हमारा रहें सहंती बढ़ना जाता है कभी हम भूब मेंपना पसन करते हैं कबी आम चर्के अंदर बढ़ना पसन करते हैं कभी हम थंदा पीना पसन करते हैं कभी तरण दीना पसन करते कभी दूरी बसत है किते हैं यह सारी चीज़े कैसे होती है इना सारी चीज़े हमारे रितुओं के हिसाथ से हमारे धाना पिना और रशुन स्इन भी कुछता है तो यह हमतं हमें कभी तानों पड़ीकि जो किमनें दूसरी फुसकते अपढिती है बच्चो, हमारा अगला प्रशन था ख, चित्र देखकर तीन-तीन वाक्य लित्म, हमारे पास यहां पे कुछ चित्र दिये गए हैं, जिसमें हम चित्र देखकर के उसके बारे में लिखेंगे, पहला चित्र हमने कर गया था, आगे के दोने चित्र आजां करेंगे, तो पहले च बारिश होती है जैसा कि हम जालते हैं इसके बाद चारदरफ हरवी होती है उस सा अब्ली जो मौसर्य होता रिए घसाँ बारिश से इंजार करते हैं लित्त Нिपेल्सक्ति वारिश पहर जो धैलने की हुए बारइश। अच्छी चीज़े खाने कामन करता है गरम चाय या काफी बीने कामन करता है जब बारिश हों देख तरह यह सारी चीज़े हम वर्शा रिकुमें विछे वीडियो में भी पड़ता है पहला वडशा लिटु में हम अब वर्षा लिटु में वर्षा होती है या पारे फोरे बारब चाल तरफ लिंग ऑर उम के अब कहते हैं करेंगे आजाओ व्यास में दूसरा चेत्र जय जो आपके साम्ने हैं इसे देख सकते हैं इसमें आपको क्यास?" बच्चो ईस चत्र में आपको को छा मौसन दिखाएगा जैसा कि हम देख रहे हैं एक प्च्चा है जिसने प्यार है यहां की सुरोज तोपी पेहना भाएगा हैं है टोपी महतने मतले हम चब्ञाइग tsp चरद्रेतु को हम अनि सब्शमgriff boxes चरदियों के करते हैं वो लिखेंगे तो सर्दी में हम गरम टपड़े पहनते हैं सर्दी में हम स्वेटर लगरा पहनते हैं और उसके बाद हमारा गरम गरम चीजे खाने का मन करता है और उसके बाद त्या करते हम ठंड का मौसम होता है ठीक है पुचले दिखेंगे पहले बाद सर्दी में ठंड का मौसम होता है हम पूनी वस्त पहनते हैं पहनते हैं उसके बाद पहनते हैं उसके बाद हम क्या करते हैं, हमारे गर्म, चीजे, चीजे, खाना, परसन, करते हैं, गर्म, चीजे, खाना, पसन, करते हैं, सर्दियों में बच्छो, ठन्डा मौसम होता है। इसमें हम गर्म, चीजे, खाना, पसन, करते हैं, और नी बसन होता है। यह हो गया, सर्दी का मौसम, हमें तीर बाक्य लिखना है, तीर बाक्य लिखना है, पहला है, थर्द का मौसम होता है, सर्दी में थर्द का मौसम होता है, हम मुनी बस्त कहने हैं, गर्म चीजे खाना पसंद रहते हैं, कैसे चीजे खाना पसंद करते हैं, गर्म चीजे खाना प ग्रिश्म रिटू का हग्ण होता है गर्मियों का मौसम। हमारे पास पिसने चक्रम है ग्रिश्म होता है ग्रिश्म रिटू। पहरा बाकरी होनगे ग्रिश्म प्रित्म में बहुत गर्मी होती है विश्य विविविव में महुत गर्मी होती है उसके बाद दूसरा पार्फी है हम किस तरह के वस्त पहने हैं? हम सूती हम सूती हल्पे के रंग बाले वस्त पहने हम कौशे बस्त पहने हैं? हम सूती हल्पे रंग वाले वस्त पहने हैं उसके बाद धन्दा धन्दा पी पीना पसंद करते पहने कि that हम कैसा पीना पसंद करते हैं? धन्दा पीना पसंद करते हैं धन्दा पीना यह खाना पसंद करते हैं कंगो सभी होती है हम सुपी हलके रंड़ वाले बस पराएं हर्डा पीना वसं amor कशुण करते हैं पीना यह था हमारे शांया ज़ए तो यहां था हमारा तीसरा चेटमे हमें फिस में घर्मी को आप दिखा जिरा है क्वे ऑदन पंखा भी चलता है कि कौछा मसं है यह है गर्मी का मसं तो बच्चो यह था हमारा पाठ चौथा इस तरह से हमने यहां कभिता बसन परितू खतम कर लिए हम आगे का पाठ पढ़ेंगे आगे का पढ़ने से पर ले बच्चो हम कुछ विचार करेंगे पच्चो आपने खर्गोश और शेर की कहानी सुनी है क्या आपने खर्गोश और शेर की कहानी सुनी है जिस कहानी में अगला पाठ पढ़ने से पहले हमें कहानी सुनी है क्या आपने शेर और खर्गोश की कहानी सुनी है कहीं नखाए सुनीया पढ़ी तो होगी चले एक बार जंगल में एक शेर रहता है, जैसा कि हम चानते हैं, शेर बहुत ही बलवान होता है, ताकतवर होता है, और दूसरे जंगलों पर अक्तिया चाहर रहता है, तो इसी तरह इस कहानी भी, जो हमारा शेर है, जिसे हम जंगल का राजा रहते हैं, यह राजा भी, यह शेर भी बहुत जब मत उता था किसी को भी पकड़ करके मार देता था खा जाता था तो उससे जो जंगल में जानगर ने देखे बहुत परिशानी थे तो बच्चो उन्हों ने सुचा कि क्यों ना इस परिशानी का कुछ निकाना जाए क्योंकि रोज किसी को भी पकड़ करके खा जाना खुछ अच्छा नहीं लगा हुए तो फिर सारे जंगर में रहने वाले जंगरों ने एक सभा गोलाया था मीटीन रही उसभा में उसभा में उन्होंने बिचार किया विचार कि नो ने कि यह जो हमारी परशानी है कि रोज किस तो तुसे हम मैंसे एक जानवर रोज शेर के पास चला जाएगा और वो उसे खालेगा इससे यह होगा कि कमसे घानवर को पता तो रहेगा कि आज किसकी वारी है और एक बार वो सेमित रहेगा तो यहां सूच करके, बोलो, सब लोग यही निशकर्ष निकाते हैं, कि ठीक है, अब हर रोज एक जानवर शेर के पार जाएगा, और शेर उसे खाली होता है, और लेकिन फिर अब को निशकर्ष तो इनने निकाली है, लेकिन अब इसको शेर को भी बताना था, तब वो सब लो क्यों इतनी मिद्द करेंगे, हम आपके पास खुदी हमें से एक जानवर रोज आपके पास आजाया करेगा, और आप हमें खा देगा, तो शेर कहता है इच्छा, ठीक है, शेर भी सोचता है कि मिज़े तो भीरत भी नहीं करें, पर अराम से मेरे पास एक जानवर आएगा, म फिर उसके बाद फिर यह सलसला शुरूल हो, हर रोज एक जंगल से जानवर शेर के पास जाता था और शेर उसे खाले था, तो कुछ दिन तक यह चलता रहा, फिर बारी आई चाला खर्गोष, तो बच्चु जैसा कि हम जानते हैं, खर्गोष पक चाला था, तो खर्गोष कुछ शेर के पास जाया था, कor खर्गोष पोश की बाद बाद बहा चाकर के तो रास्ते में Wam यह उस्टरे के न जा रहा था क्योंकि वह नगी चालता था, उसको और जीने का मन था तो वह नगे सोस्टरे में शेर के पास बहूंचा और बहुला यह का, कि मै रास्त, पह पा तो खर्गोष ने बोला कि राजा जब मैं आ रहा था तुम्हे एक और शेर बिला जो कह रहा था कि तुम उसके पार को शेर के पास नहीं जाओगे मैं तो कि खाऊगा तो खर्गोष जो शेर खा गया बोला कि अरे इस जंगल का राजा तो मैं हूं कोई आर शेर कैसे जंगल में आसकता है कि इस जंगल में तो एक ही राजा हो雁का ना तो भुष्टय होता है तो शेर खर्गोष कहता है जब सो कि और ऑख दो कहां था उसको घुझ ना कशेर दिखाता है और उसको फिशाम इस आख ले बनने गया उसको एक कुवे के जब वो दो लोग कुवे के पास पहुचे तो खर्गोष ने बोला खर्गोष को कि आप कुवे के नुडेर पर चटकर छांगे आपको दूसरा शेर दिखाई देना जैसे कि अपनी परचाई देखता है तो उसे दगता है कि यह तो सभी पर दूसरा शेर है तो वो पहले तो गरश्टा है जब यह गरश्टा है तो घरसी की गरश्ने की आवाज आती है और जितनी बार यह गरश्टा है दुदर से भी जवाब में इसको गरश्ने की आवाज सनाई देती है तब फिर इसे बहुत गुस्सा आता है और गुस्से में यह पानी में च्छनाप लगाने के बार वह पानी में घरके मर जाता है तो बच्चो इस तरह से सूझ बूच और अगला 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 पार हमारा क्या है हमारा अगला पार्ट है पार्ट पंदर पार्ट पंदर बच्चो इस पार्ट में हम कुछ एक ऐसी कहानी पढ़ने जाए हैं जिसमें की एक कुछ बंदर है और वह बंदर चांद की परचाईन पाने में दिखाई देता है इसके मैं आपको यह कहानी सुना रहे हैं तो यह कहानी सुनाने से भिले मैं उसे कुछ परशन पूछती हूँ बच्चो खरगोश और बंदर बारी कहानी की चार्चा हमने की तो उसके बाद शेर ने कुवे में क्या दिखा जब शेर ने कुवे में जहांगा तो उसे क्या दिखाएगी यासा कि मैंने बता है इसकली अपना प्रतिविम या परचाई दिखाएगी जब भी हम भी पानी में परचाएगी तो हमें भी हमारे परचाई दिखाएगी और जो कुवा वाला शेर था क्या वह सगीन शेर था नहीं वह शेर सगीन नहीं था वह उपर खड़े शेर की परचाई थी या प्रतिविम या प्रतिविम या क्या वह दूसरा शेर जो दिख रहा था उपर खड़े शेर की प्रतिविम या वह उपर खड़े शेर की प्रतिविम या आज हम इस कहानी में कि चांड की परचाईं कुवे में रहा है। कि इन बंदरों ने चांड की परचाईं कुवे में रहा है। तो पहले में आपको खाड़ी परओंगी उसके बाद दुबारा कपके में समझाओंगे। तो बच्चो एक जंगल में चार बंदर रहते थे। मट्रू, कट्रू, दुम्पू और नैकू। तो बच्चो एक जंगल में चांड बच गया। तो एक जंगल में चार बंदर भेते थे। मट्रू, कट्रू, दुम्पू और नैकू। चारो के नाम क्या थे। मट्रू, कट्रू, दुम्पू और नैकू। चारो पके दोस्त थे। चारो पके दोस्त थे। गोल मत्रू। और कथू के कान बड़े बड़े थे। कथू के कान, कथे, कथू और कथूD कान के कान, बड़े बड़े थे। फिर दुखू की दुबड़ी चैसे दुण उलो तो दुखै दुबड़ी थी और नाहखू की आखे की मोटी मोटी नाहखू की अब में क्या आ सकती उसकी आखे मोटी-मोटी तो इस तरह से थे चार मित्रे एक दिन चारों दोस्त एक हुए के पास आंख ने छोली खेल रहा था जोसको आप हाइडेंसीज भी बोलते हैं टिके लिहां पर आख मुचली खेल रहते हैं चांद नी रात थी आस्पान पे पुगा चांद चमग रहा था क्वेरते खेलते मैं कुवे की मुणे पर चड़ता है बच्यों क्या कुवेदे आप थी नहीं देखा रहे कि टभी अपने अजके प्रेशना एं नाहीं कि टता रहा है तो यो ने हाथ गहा है ठायल उसके चारों तरह एक जातने हैं और ही मुटे रहा है कि क्योंझ हूए के पास जाए तो एक बाउंड्री कर्दे बनाते हैं प्रफ स्नीट से, वैसे ही उए के चारट्रपी हम एक मुंडेर बनाते हैं ताकि भूझी थोड़ा नहीं नहींいます लॉंडेर व antagonist मुंडेर से विप्स कम दो जबनायद पदे में खेलते खेलते नैकू की मुणेर पर चड़ गया जो चौथा बंगर था जिसका नाम नैकू था वह कोई की मुणेर पर चड़ गया उसने कूमे में छहाँ तो देखा की चांद कूमे के पानी में खेल गया था जैसे कि बच्चों अपनी अभी नदी के पानी कुए में नदी के पानी में देखा हुआ है या सूरच या चांद की प्रतिवियम तभी तो भी तिखाई रहती है सूरच तो नहीं दिन में रोश्री की विज़े से नहीं किताई देखी लेकिन रात में अगर चांद भी रात है तो प्रतिवियम दिखेगी तो वहां पे वह ऐसे बहता है जैसे पानी मिलता है तो वह लगता है कि जो तस्वी है वह भी हिर्पी हो तो जब किसने भी छांपा कि उसको जो चांद की प्रतिवियम या चापर शाएं पर रही थी वह उसको खिल्पी नजर आया तो वह चिलाया अरे देखो चांद उमें में गेर गया है बहुत भूब रहा है तो उसको क्या लगा उसको ऐसा लगा कि चांद उमें में गेर गया है और वहां दूब रहा है त वाकिते जो तीन बंड़के मद्रू, कद्रू और दूपू दोड़े आया। उन तीन उन्हें की बारी बारी से पुवे में छांका अरे चांद तो सचमुच पानी में डूपड़ा है। अब क्या करें इसे कैसे बचाएं। अरे उन्हें ओने देखा कि दोफट को सचमुच पानी में डूपलएखे जलाओ । अब क्या करें इसे कैसे बचाहें। चांद को वमके बचाने का अपड़े सोचने रहें। अब जब कुने इने सामने परिशाने की ता उसको से बहर रहनेका वा उपाई सब्चन करें उसके बार अच्यालना दुम Town juice चिलाया चांद को बचाने का उपाई डिख also तो जल्दी बताना तीनों बोले, दुम्कु बोला, हम कुमे में जाकर चांद को बाहर निकाल लेगे, लेकिन गुद्धु, हम कुमे में जाएंगे कैसे, तो दूसरे ने बोला, लेकिन गुद्धु, हम कुमे में जाएंगे कैसे, दूब नहीं जाएंगे, दूब नहीं अपनी बाते बतायें कि जो तुसको समझ में आना दखा नैकू सिर्फबन हाथ रखकर बोला तुमकू नैकू का हाथ पकड़कर बोला देख नैकू कुवे में पानी काफी ऊपर है हम एक दूसरे की टाम पकड़कर कुवे में लटके लिए और चांद को पानी से बाहर निकाल दोगी बच्चो जैसा कि आप चुत्र में देख सकते हो किस तरह से सबसे उपर बाले जो बंदर है उसने अपनी पूच पेड की डानी में लपेट लिया है अक्समों से पूच की डानी है और नीचे तटक गया है और उसके नीचे दूसरा बंदर का उसने पैर पकड़ना हुआ है तो दूसरे बंदर पीसरे बंदर का पैर पकड़ना हुआ है तो उससे बिखे Dilsak нос पेडिसकों से बाहर निकाल सके यह पैकर दुब्वू पूले के पास लटकती दारी पर अपनी दुख लखेट कर उल्टा लटक केया उसमे मत्रू के पैर अकड गहा और मत्रू ने कठरू से कठर के अब नैकू के बारी आए कठरू ने नैकू की कानग पखड़ी वह भी लटा लटक उसका हाट पानी तर पहुच गया है अब जब मैंने जैसा कि बताया कि सबसे उभर बना भी मूझ लपलित error लजया फिर इस ले दुसरे की टां कि तुख लगुदी दूसरे ले जॉसरे की टां पर ले दूसरे ले चौते की टां कि तुख लेनी इस तरह से वह पूरी शिल्क्लाय उना करके पानी में केपाज तक प利त रहा था चांद पानी में हिर रहा था नागे चांद को अपने हाथों ने पकरणे का प्रयास हाथ पर चांद बार-बार हाथ जैसे कि वो नैपू उस चान को पकड़ने की कोशिश करता वो उसी हाट से निकल जाता नैपू चान को अपने हाथों में फकड़ने का प्रयास करने लगा पर चान बार-बार हाथ में से फिसल जाता नैपू ने पानी में जोर-जोर से हाथ मारने शुरू के लिए उपर वारे सब भी जिल्डाये जल्दी कर नैपू हमसे और नहीं लटका जाएगा उपर वारे जो नैपू के उपर तीन बंदर के उन्होंने जोर से चिल्दाया कि जल्दी कर नैपू नहीं तो हम जादा देट तो इस तरह से नहीं लटक पाई गों धीरज धरों किस ने बोला नैको ने बोला थीरज धरों बस अभी निकालता हो चान को नैको ने कहा बहुत दोन्यों हाथों में पानी भर भर कर उपर उच्छाने लगा तब ही उसकी नजर उपर आकाश पर गई हुए की सीध में खीक उपर बादर में चान चमक रहा था नैको खुशी से चिलाया बच गया चान बच गया देखो मैंने उसे उपर उच्छा कर आकाश में उपचा दिया है यहांती कहानी हमने आज आधी कहानी पढ़ी है अगले का अगला आधा भाग हम कल के वीडियो में पढ़े के बच्छो जितना भाग हुने आज पढ़ा है उसको आप एक बार पढ़ लेना और जो नीले रंच से शक्त दिये गया है उनके पर्त की देख लेना तो बच्छो आज के लिए बस इतना भाग है